हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुड के टाप टेन ओपनिंग वीकेंड्स के बारे में और तीन दिनों में मनमर्जिया का क्या हुआ हाल आपका स्वागत करते हैं बॉलीगराद के गलियारे में अनुराक कस्यब द्वारा निर्देशित फिल्म मनमर्जिया ने ओपनिंग वीकेंड में 14 करोन 33 लाख रुपए का कलेक्शन किया है फिल्म को सिर्फ 3 करोन 52 लाख रुपए की ओपनिंग मिली थी मगर उसके बाद सनिवार और रविवार को कलेक्शन में उच्छा लाया और फिल्म ने सम्मान जनक आगड़ा पा लिया समय च्छतों से अच्छे नमर पा चुकी मनमर्जिया को माउथ पब्लिसिटी से फायदा हुआ है हाला कि अब सेख बच्चन, तफसी पन्नू और विक्की कौसल अबनित फिल्म 2018 के टॉप 10 ओपनिंग बीकेंड में आने से चुक गई है इससे पहले आई इस्तरी ने ओपनिंग बीकेंड में 32 करोन 7 लाग रुपए जमा किये थे मगर कुछ लाग से वो भी चुक गई थी इस साल के टॉप 10 ओपनिंग बीकेंड इस प्रकार है दसवे अस्तान पर आ गई है धड़क जिसने 33 करोन 67 लाग रुपए रिलीज के पहले तीन दिनों में जमा किये है ससांग खेता निर्देशित फिल्म को करन जोहर ने प्रडूस किया है नौए अस्तान पर आ गई है बीरे दी बेटिक जिसने ओपनिंग बीकेंड में 36 करोन 52 लाग रुपए जमा किये एक जून को रिलीज हुई फिल्म को ससांग घोस ने डायट किया है चार दोस्तों की इस कहानी में करिना कपूर, सोनम कपूर, शुरा भासकर, सिखा और सुमिद ब्यास ने मुख भूमकाए निभाई है ओपनिंग बीकेंड कलेक्शन की लिस्ट में आठवे नम्मर पर पैड मैन है जिसने 40 करोन 5 लाग रुपए का कलेक्शन किया था इस बायोपिक फिल्म में अक्षे कुमार ने अरुणा चला मुर्ग नाथम का किरदार निभाया जबकि राधिका आवटे उनकी पतनी के किरदार में थी सोनम कपूर ने भी फिल्म में एक आहम किरदार प्ले किया था अक्षे और निर्देशक आर बालकी का ये पहला एसोसेशन था पैड मैं हिट रही सातवे अस्थान पर खिसक गई है राज कुमार गुपता निर्देशित रेड जिसने ओपनिंग बीकेंड में 41 करोन 1 लाग रुपए जमा किये इस फिल्म में अजे देवर ने इंकम टेक्स अधकारी का रोल निभाया इलियाना डिक्रूस ने उनकी पतनी का किरदार प्ले किया 100 करोन से अधिक कमा कर ये फिल्म भी हिट रही छटे अस्थान पर जॉन अब्राहिम की फिल्म सत्मय जैते है जिसने 56 करोन 91 लाक रुपए पांस दिनों के ओपनिंग विकेंड में जमा किये है जबकि तीन दिनों में फिल्म ने 37 करोन 62 लाक रुपए का कलेक्शन किया था पांचुए स्थान पर अक्षे कुमार की गोल्ड आ गई है इस फिल्म ने रिलीज के बांस दिनों में उपनिंग विकेंड की लिस्ट में चौते अस्तान पर टाइगर स्राप की बागी टू है जिसे एहमत खान ने डारेट किया इस एक्षन रोमांटिक फिल्म में दिसा पटानी पहली बार टाइगर स्राप के साथ आई एक्षन कुले का टाइगर की इमेज की चलते फिल्म ने 73 करोन 10 लाक रूपए का सांधार ओपनिंग विकेंड किया तीसरे अस्तान पर है रेज 3 जिसने ओपनिंग विकेंड में 106 करोन 47 लाक रूपए जमा किया है रेमो डिशूजा निर्देशित फिल्म में सलमान के अलामा बॉबे देवल, जैक इन फरनाडिस, अनिल कपूर, साकिप सलीम और डेजी सान ये मुख किरदार निभाये हैं लिश्ट में पदमावत दूसरे अस्तान पर है संजरीला भंसाली की इस मैगनम ओपस ने 114 करोन का कलेक्शन किया जिसमें 19 करोन पेड प्रिव्यूज का भी सामिल है पदमावत काफी समय तक बिवादों में रही थी जिसकी वज़ा से इसे 2017 से हटा कर 2018 में रिलीच किया गया फिल्म में दीवका पदुकोन निच्ची तौड की रानी पदमावती, साहिट कपूर्ने राजा, महारावल रतन सिंग और रणवीर सिंग ने दिली सर्तनत के सुल्तान अलाउद दिन खिल्य का किरदार में भाया थी पदमावत 2018 की पहली 300 करोन की फिल्म भी है हाला कि बजट अधिक होने की वज़ा से फिल्म बहुत फायदे में नहीं माना गया है 120 करोन 6 लाग रूपे के साथ टॉप 10 ओपनिंग बीकेंड कलेक्शन की लिस्ट में टॉप पर संजु है राजकुमार हिनारी मिर्देशी संजे दत की इस बायो पिक में रणवीर कपूर, परेश रावल, सोनम कपूर, विक्की कौसल और मनीशा कुरेला ने मुख किरदार निभाय है आज के लिए बस इतना ही आप हमें कमेंट करके बताइए क्या टॉप टेन ओपनिंग विकेंड कलेक्शन में 2.0 टॉप पर आएगी या नहीं आप हमें परेश परेश नहीं